हेलो हाय एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपकी इस छोटी सी और प्यारी सी क्लास में, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं आपके यूपी री एग्जाम के लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यूपी के वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है, चाहे उसकी बर्ड सेंचुरीज हो और इकलौता उसका नेशनल पार्क जो एक टाइगर रिजर्व आज के टाइम पर आपका जाना जाता है, दुधवा नेशनल पार्क। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के बच्चा, छोटी से छोटी इसकी क्लास रखेंगे। सबसे पहले है चंद्रप्रभा, जो सबसे पुराना इसका है, ठीक है, सबसे पहला है चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य आपका कहाँ पर है बच्चा? ये चंदौली के अंदर है, उन्नीस सौ सत्तावन में इसका गठन हुआ था या फिर इसकी स्थापना बताई थी। ये फेमस है आपका चिंकारा, सांबर, भालू, तेंदुआ और आपका डिफरेंट बर्ड्स के लिए। किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य उन्नीस सौ बहत्तर में इसको बनाया गया था, लखीमपुर खीरी के अंदर है। ये आपका चीता, तेंदुआ और हिरन के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, ये चीज़ ध्यान रखना। कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य उन्नीस सौ पिछहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी बच्चा, बहुत सारी बुक में छिहत्तर भी लिखा हुआ था, that's why मैंने यहाँ पर दोनों मेंशन आपकी करी है। ये आपको कहाँ पर मिलेगा? ये आपका बहराइच में मिलेगा। अगला है रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि एक टाइगर रिजर्व भी है यूपी का, कहते हैं ना चार टाइगर रिजर्व में से तरोताजा जो है आपका, ये आपका चित्रकूट के अंदर है। उन्नीस सौ सतहत्तर में इसका क्या हुआ था, स्थापना हुई थी और यहाँ पर ये डिफरेंट क्रिएचर्स के लिए आपका फेमस है। महावीर स्वामी वन्यजीव अभ्यारण्य उन्नीस सौ सतहत्तर में इसका स्थापना हुई थी, ललितपुर के अंदर ये मौजूद है। ललितपुर जो आपका आ, यूरेनियम के लिए भी जाना जाता है, ये आपका मोर यानी कि पिकॉक के लिए ज़्यादा फेमस है। चंबल वन्यजीव अभ्यारण्य मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई सारे राज्य आपको पता है ना इसको आपके क्या करते हैं बच्चा, ये आपका इसको शेयर करते हैं। चंबल वन्यजीव अभ्यारण्य आपका यहाँ पर यूपी के अंदर जो पड़ता है वो इटावा के अंदर पड़ता है, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में इसको बनाया गया था। आ, कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य, कैमूर जो मध्य प्रदेश और आपका यूपी और बिहार तक का आपका बच्चा फैला हुआ है, उनकी सीमा पर है। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य उन्नीस सौ बयासी में मिर्जापुर और सोनभद्र के अंदर ही आपको मिलेगा। हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना की गई थी। मेरठ, मुजफ्फरनगर, हापुड़, अमरोहा, बिजनौर, ये आपका शेयर करते हैं इस वन्यजीव विहार को। आगे है आपका सोहागी बरवा वन्यजीव अभ्यारण्य, सोहागी बरवा वन्यजीव अभ्यारण्य उन्नीस सौ सतासी में इसकी स्थापना हुई थी, महाराजगंज के अंदर ही आपको मिल जाएगा। सुहेलदेव इंपॉर्टेंट है, कई बार आपका पूछा जा चुका है। वन्यजीव विहार नाइनटीन एटी एट में बलरामपुर के अंदर बच्चा ये है, श्रावस्ती में। अगला है आपके सामने पीलीभीत वन्यजीव अभ्यारण्य, इंपॉर्टेंट है। पीलीभीत जहां से आपकी फुलहार झील निकलती, निकलती है, जहां से आपकी गोमती नदी आपका फ्लो करती है। पीलीभीत के अंदर है, दो हज़ार चौदह में इसका गठन किया गया था। चंद्रशेखर आजाद नवाबगंज पक्षी विहार उन्नीस सौ चौरासी में इसका गठन हुआ था या स्थापना की गई थी, उन्नाव के अंदर ये आपको मिलेगा। अगला सवाल है लाल बाहोशी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चा, लाल बाहोशी पक्षी विहार बर्ड सेंचुरी आपकी उन्नीस सौ अट्ठासी में स्थापना, कन्नौज के अंदर ही आपको मिल जाएगी और ये कई बार पूछा जा चुका है। आ, सांडी, ठीक है, सैंडी पक्षी विहार या सांडी भी इसको बोला जाता है हिंदी में अगर पढ़ोगे तो, इंग्लिश में अगर पढ़ोगे तो। ये नाइनटीन नाइनटी में इसको क्या किया गया था, स्थापना हुई थी, हरदोई के अंदर मिलेगा। बखीरा झील मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सुरहाताल, बखीरा झील, सुर सरोवर, ये यूपी से आपके बहुत पूछे जाते हैं। तो बखीरा पक्षी विहार जो है वो आपका 1990 में बनाया गया, संत कबीर नगर के अंदर आपका ये मिलेगा। Okhla bird sanctuary, Okhla bird sanctuary 1990 में ये आपको नोएडा के अंदर यानी कि बच्चा गौतम बुद्ध नगर के अंदर मिलेगी ओखला बर्ड सेंचुरी। समन पक्षी विहार, समन पक्षी विहार या समन बर्ड सेंचुरी 1990 में इसका स्थापना हुई और ये मैनपुरी के अंदर आपका मौजूद है। ये बाकी इनका एरिया भी लिखा हुआ है। विजय सागर पक्षी विहार 1990 के अंदर, विजय सागर पक्षी विहार इसको महोबा बर्ड सेंचुरी के नाम से भी जाना जाता है। महोबा हमीरपुर के अंदर ही आपको मिल जाएगा। अगला सवाल है, अगला आपका यहाँ पर वन्य जीव या फिर आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से रिलेटेड सुरहाताल पक्षी विहार, सुरहाताल बर्ड सेंचुरी उन्नीस सौ इक्यानवे में गठन हुआ था और आपका बलिया के अंदर मौजूद है। सुर सरोवर पक्षी विहार, तो सुर सरोवर पक्षी विहार गठन आपका उन्नीस सौ इक्यानवे में कहाँ पर है? आगरा के अंदर है। इंपॉर्टेंट है बच्चा, देखिए कीठम झील भी आपका यहाँ पर बहुत पूछा जाता है। आगे चलिए, भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार 2003 के अंदर इसका गठन हुआ था, प्रतापगढ़ के अंदर मौजूद है। ऊपरी गंगा, ठीक है, ऊपरी गंगा नरोरा बुलंदशहर के अंदर है, 2005 में आपका गठन हुआ था। नवाबगंज बच्चा मैं आपको बता चुकी हूँ ऑलरेडी, नवाबगंज बर्ड सेंचुरी आपका उन्नाव के अंदर है। पार्वती अर्गा पक्षी विहार, पार्वती अर्गा बर्ड सेंचुरी जो है वो गोंडा जिले के अंदर है। ऑप्शन आ, मतलब इसका ऑप्शन तो नहीं है। आ, समन पक्षी विहार मैनपुरी के अंदर है, ऑलरेडी हम ये कर चुके हैं। समसपुर, समन और समसपुर दोनों अलग है, ध्यान रखना। समसपुर पक्षी विहार आपका यूपी के रायबरेली के अंदर है और सैंडी पक्षी विहार अभी अभी बताया है आपका हरदोई के अंदर है। And thank you for watching बच्चों। अब आपके लिए क्वेश्चन है, मुझे जल्दी से बताइए सुरहाताल, ठीक है, ऑलरेडी आपका कर चुके हैं पहले हम। सुरहाताल यूपी के किस क्षेत्र के अंदर पड़ता है? सुरहाताल झील जो है वो आपको कहाँ पर मिलेगी, या सिंपल सुरहाताल की लोकेशन आपको बतानी है, सबको कमेंट करके बतानी है। और साथ साथ में चाहे हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो बच्चा, मतलब स्टैटिक हो, कोई भी ऐसा टॉपिक जिसको आपकी एक छोटी सी वीडियो चाहिए आठ से दस मिनट के अंदर कि मैम हमारे रिवीजन के लिए एक बार ही करवा दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं कॉमेंट बॉक्स में। ज़रूर बताना किस किस टॉपिक पर आपको आगे वीडियो चाहिए, चाहे वो यूपीडी एग्जाम से रिलेटेड हो, UP GK से रिलेटेड हो या फिर वर्ल्ड जीके से। So thank you so much everyone, फिर से मिलेंगे इसी छोटी सी और प्यारी सी क्लास में। आप सभी लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे।